तो चलिए आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। आज TARGET PRELIMS SERIES में हम देखेंगे current affairs में, current affairs में देखेंगे चर्चा में रहे जो भी पुरस्कार और अवार्ड्स हैं, यानी 2023 से लेकर आप देखेंगे 2024, 2024 में क्यों, 2024 में भारत रत्न न्यूज़ में था, ठीक है। और इसके अलावा पद्मश्री, पद्म विभूषण की बात करें तो ये सब न्यूज़ में थे, तो इनको देखेंगे। और इसके अलावा देखेंगे golden globe अवार्ड, Nobel prize की बात करें, दादा साहब फाल्के पुरस्कार की बात करें, ठीक है, या स्पोर्ट्स की बात करें, sports award की बात करें, उन सभी को चर्चा करेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे तो OSCAR AWARD की भी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इसमें कंप्लीट आपको पूरा एक समरी मिल जाएगा। बहुत सारे लोग होंगे वन लाइनर की ज़रूरत होगी, बहुत सारे लोग होंगे अलग-अलग एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे, तो वो लोग अपने अपने हिसाब से देख लीजिए। हमको जिस तरह समझाना है हम उसी तरह आपको समझाते जाएंगे। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आप जो है डायरेक्ट स्कैन कर सकते हैं, व्हाट्सअप पेज स्कैन कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। क्लासेस पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, ठीक है। और पीडीएफ के लिए सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम और व्हाट्सएप पेज पर ये सारी चीज़ें उपलब्ध होंगी। तो सबसे पहले अवार्ड की बात करते हैं, नेशनल sports award 2023, ठीक है। तो इसको कहते हैं स्पोर्ट्स एंड एडवेंचर अवार्ड 2023 के शीर्षक से इसे प्रकाशित किया जाता है, ठीक है। इसमें बहुत सारी कैटेगरी होती है, यानी जब ये अवार्ड दिया जाता है तो इसे प्रेसिडेंट जो है प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और ये 2023 का जो अवार्ड था ये 9 जनवरी 2024 को देखेंगे राष्ट्रपति भवन में ये आयोजन किया गया था। तो इसी दौरान आप देखेंगे कई सारे जो है ये sports award प्रोवाइड करवाए गए थे, जैसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ठीक है, द्रोणाचार्य अवार्ड, ठीक है, arjun अवार्ड, ठीक है, ध्यानचंद अवार्ड। आप देखेंगे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड है, एक है ध्यानचंद अवार्ड, ये दोनों अलग-अलग है, इसके बारे में आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा देखेंगे Tenzing Norgay national adventure award 2022 ये भी प्रोवाइड करवाया गया, और राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार ये भी इसी टाइम इसी के साथ प्रोवाइड करवाया गया था। और इसके अलावा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी ये भी इसी के साथ प्रोवाइड करवाई जाती है हर साल, ठीक है। बात करें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की, तो 2021 में भारत के प्रधानमंत्री ने देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार जो था राजीव गांधी खेल पुरस्कार था, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, इसका नाम जो है देखेंगे, ठीक है, बदल दिया था, उसका नाम जो है रख दिया था जो हॉकी के जादूगर से मेजर ध्यानचंद के नाम पर रख दिया गया था, ठीक है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की बात करें, इसमें 25 लाख रुपए की नगद राशि दी जाती है। और इसके अलावा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के 4 वर्षों की अवधि के किसी खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए युवा मामलों और खेल मंत्रालय द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च खेल पुरस्कार है, ठीक है। इसमें देखेंगे।
एक प्रमाण पत्र और साढ़े सात लाख रुपए के नगद राशि प्राप्त दी जाती है। खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना की बात करें उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे में की गई थी। पहले प्राप्तकर्ता शतरंज के दिग्गज खिलाड़ी जो विश्वनाथ आनंद वो थे। दो हज़ार बीस में की बात करें उसमें लिएंडर पेस, सचिन तेंदुलकर, धनराज पिल्ले और पुलेला गोपीचंद, अभिनव बिंद्रा, ठीक है, ये सब क्या थे, मैरी कॉम, रानी रामपाल, ये सब जो थे खेल रत्न पुरस्कार के विजेता थे। बात करें मेजर ध्यानचंद की, तो मेजर ध्यानचंद को जो उपनाम दिया जाता था द विजार्ड, द विजार्ड के नाम से जाना जाता था, ठीक है। उन्होंने देखेंगे उनकी कैरियर की बात करें उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ उनचास तक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खेलों में अपने करियर के चार सौ अधिक गोल किए थे, ठीक है। दो हज़ार दो में नई दिल्ली में नेशनल स्टेडियम का नाम भी बदलकर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम कर दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो मेजर ध्यानचंद की जयंती को चिन्हित करने के लिए उनतीस अगस्त को पूरे भारत में खेल राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। यानी मेजर ध्यानचंद का जन्म जो है अब देखें उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच को हुआ था, ठीक है। इसी अवसर पर आप देखेंगे तो राष्ट्रपति विभिन्न खेलों के प्रतिष्ठित एथलीटों को सब प्रतिष्ठित जो है खेल रत्न अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित करते हैं, ठीक है। इस प्रकार आपको पता चल गया मेजर ध्यानचंद के बारे में और पुरस्कार क्यों दिया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले अवार्ड की बात करें, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड 2023 दो लोगों को मिला है, चिराग शेखर चंद्रशेखर शेट्टी और श्री सात्विक साईराज रंकी रेड्डी, ठीक है। तो ये जो थे ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, सबसे उत्कृष्ट देश में उत्कृष्ट बैडमिंटन को प्रदर्शन करने के लिए इनको दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो दो हज़ार तेईस में जो नाइन्थ एशिया ओलंपिक खेल हुआ था उसमें हांगझो चीन में, इससे आपको एक क्वेश्चन तैयार हो गया कि उन्नीसवां एशियाई खेल कहाँ हुआ था, ठीक है। तो अगर ऑप्शन दे, कई देशों का नाम दे, तो आपको ध्यान रखना चीन के हांगझो शहर में हुआ था। इसमें पुरुष युगल टीम में आप देखेंगे स्वर्ण और रजत पदक जीता था इन्होंने। इसके अलावा दो हज़ार तेईस में जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित B W F one thousand India Indonesia open पुरुष युगल में एक स्वर्ण पदक भी जीता था। दो हज़ार बाईस में आप देखेंगे थाईलैंड में देखेंगे थॉमस कप टीम में एक स्वर्ण पदक भी जीता था। तो कुल मिलाकर इनके उत्कृष्ट प्रदर्शनों के लिए इन दोनों को चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और सात्विक साईराज को जो है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया इस बार, ठीक है, दो लोगों को मिला है। इसके अलावा बात करेंगे द्रोणाचार्य अवार्ड, यानी कहने का मतलब ये गुरु को मिलता है, ठीक है। तो प्रशिक्षकों को दिए जाने वाला भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान है, उन्नीस सौ पचासी में स्थापित किया गया था। द्रोणाचार्य की बात करें तो महाभारत के अर्जुन के कोच जो थे, यानी कि गुरु जो थे, द्रोणाचार्य के नाम पर रखा गया है, ठीक है। द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता की बात करें तो इसमें कांच की प्रतिमा, एक प्रमाण पत्र और नगद राशि दी जाती है। प्रथम महिला पुरस्कार विजेता, यह आपके फैक्चुअल की जानकारी है, जो फैक्ट को जिनको जरूरत है यहाँ से ले सकते हैं। प्रथम महिला पुरस्कार विजेता की बात करें दो हज़ार दो में एथलेटिक कोच रेणु कोहली थी, ठीक है।
2023 में जो नियमित श्रेणी में आप देखेंगे तो ललित कुमार कुश्ती के लिए, ठीक है, आरबी रमेश शतरंज के लिए, लाइफ टाइम श्रेणी में देखेंगे तो जसकीरत सिंह ग्रेवाल गोल्फ के लिए, भास्करन ई कबड्डी के लिए दिया जाता है। ये दो श्रेणी में दिया जाता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है, इसको और आगे में समझेंगे। तो सबसे पहले द्रोणाचार्य अवार्ड की बात करें तो कुश्ती के क्षेत्र में गुरु जो ललित कुमार थे, इनको जो है कुश्ती के कोच है, इनको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया। इन्होंने कई प्रमुख खिलाड़ियों को जो है प्रशिक्षित किया, जैसे कि रवि कुमार को, जिन्होंने 2021 में टोक्यो ओलंपिक जापान में आयोजित किया था, उसमें जो है रजत पदक जीता था। दीपक पुनिया उन्नीसवें एशियाई खेल में रजत पदक जीता था। 2023 में हांगझू चीन में आयोजित खेल में 2023 में आप देखेंगे उन्नीसवें एशियाई खेल में अमन ने जो है कांस्य पदक जीता था। तो इसके लिए इनको यानी गुरु को सम्मान दिया गया द्रोणाचार्य अवार्ड से। इसके अलावा देखेंगे द्रोणाचार्य अवार्ड की बात करें आरबी रमेश, आरबी रमेश जो है एक प्रमुख शतरंज खिलाड़ी के कोच रहे हैं। इन्होंने आर प्रगन नाथ शामिल है जिसों जिन्होंने कोच किया था। 2023 में बाकू अजरबैजान में आयोजित जो शतरंज के विश्व कप में रजत पदक जीता था। इसके अलावा देखेंगे कार्तिकेयन मुरली, जिन्होंने 2019 में जिंगताई चीन में आयोजित एशियाई महाद्वीप के चैंपियनशिप में रजत पदक जीता था, इनको भी कोच किया था। इसके अलावा देखेंगे सविता श्री भास्कर, जिन्होंने आप रजत पदक जो है जीता 2023 में जो चीन में आप उन्नीसवें एशियाई खेल हुआ था उसमें, यानी इन सभी को इन्होंने कोच किया था, तो इनको दिया गया द्रोणाचार्य अवार्ड। ध्यान रखना है आरबी रमेश जो है शतरंज के कोच हैं, इनको आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करेंगे तो महावीर सैनी, महावीर सैनी को देखेंगे तो ये एक पैरा एथलेटिक कोच है, इनको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया, ठीक है। इन्होंने कई सारे लोगों को कोच किया है, जैसे सुंदर सिंह गुज्जर की बात करें 2021 के टोक्यो ओलंपिक जापान में जो हुआ था पैरा ओलंपिक में उसे कांस्य पदक जीता था भाला फेंक में, ठीक है। इसके अलावा राकेश भौरा चीन में जो एशिया पैरा एशिया ओलंपिक खेल हुआ था उसमें कांस्य पदक जीता था, ठीक है, 2023 में, तो इसलिए इनको सम्मान दिया गया। नेक्स्ट बात करेंगे द्रोणाचार्य अवार्ड की बात करें शिवेंद्र सिंह, शिवेंद्र सिंह एक हॉकी कोच है, इन्होंने कई लोगों को जो है कोच किया है, इसके लिए इन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया है। जैसे ललित कुमार उपाध्याय, सुखजीत सिंह, भारतीय हॉकी टीम ने 2021 के टोक्यो जापान में आयोजित 2020 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीता था। इसके बाद 2023 में हांगझू चीन में आयोजित उन्नीसवीं खेलों में स्वर्ण पदक जीता है, तो इसके लिए क्या किया गया, इनको द्रोणाचार्य अवार्ड दिया गया शिवेंद्र सिंह को। नेक्स्ट बात करेंगे द्रोणाचार्य अवार्ड की कैटेगरी में देखेंगे तो नेक्स्ट नाम आता है गणेश प्रभाकर देवकर, ठीक है। ये एक मलखम्ब कोच है, इन्होंने कई प्रमुख खिलाड़ियों को कोच किया है मलखम्ब के क्षेत्र में, जैसे अक्षय प्रकाश तराल भी इसमें शामिल है। 2023 में भूटान में आयोजित विश्व मलखम्ब चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था।
नेक्स्ट बात करेंगे द्रोणाचार्य कैटेगरी में आप देखेंगे नेक्स्ट नाम है जसकीरत सिंह ग्रेवाल। ये एक गोल्फ कोच हैं, इन्होंने कई प्रमुख गोल्फ खिलाड़ियों को प्रशिक्षित किया है, अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में पदक भी जीते हैं, जैसे अर्थात शुभांकर शर्मा हो गए, ठीक है, और इसके अलावा देखेंगे अजितेश संधू हो गए, ठीक है, एशियाई टूर इवेंट में 2023 में अभिजीत चड्ढा हो गए, ठीक है, तो इनको इन्होंने इनके कोच का काम किया है। ध्यान रखना है जसकीरत सिंह ग्रेवाल एक गोल्फ कोच। नेक्स्ट बात करेंगे द्रोणाचार्य अवार्ड की कैटेगरी में आ गए कैप्टन भास्करन ई, ठीक है, ये कबड्डी कोच हैं, इन्होंने कई सारे प्रमुख खिलाड़ियों को, भारतीय खिलाड़ियों को कोच किया है, जैसे 2023 में जो चीन में उन्नीसवें एशियाई जो स्वर्ण खेल हुआ उसमें स्वर्ण पदक जीता है कई लोगों ने, ठीक है, जिसमें आप देखेंगे उनके प्रशिक्षुओं में जिनको उन्होंने कोच किया है उन्होंने अर्जुन पुरस्कार भी जीता है, जिसे आप अनूप कुमार की, राकेश कुमार, पंकज सिरसत, दिनेश कुमार, दीपक हुड्डा, ममता पुजारी, बी तेजस्विनी, ठीक है, तो ये सब जो है देखेंगे इनके द्वारा कोच किए गए हैं। नेक्स्ट बात करेंगे द्रोणाचार्य के आखिरी अवार्ड की बात करें तो जयंत कुमार पुष्पाल, ठीक है, ये एक टेबल टेनिस कोच है, इन्होंने भी कई खिलाड़ियों को जो है कोच किया है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है द्रोणाचार्य अवार्ड के बारे में। जयंत कुमार पुष्पाल जो थे एक टेबल टेनिस कोच थे। नेक्स्ट अवार्ड की बात करें अर्जुना अवार्ड। अर्जुना अवार्ड अब गुरु को अवार्ड दे दिया गया है, अब उनके शिष्यों को अवार्ड दिया जाएगा। तो अर्जुना अवार्ड की बात करें 1961 में स्थापित किया गया, खेल रत्न के अस्तित्व में आने से पहले यह भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान था, ठीक है। इसका नाम महाभारत के पात्र अर्जुन के नाम पर रखा गया है। चार वर्षों के लगातार अच्छे प्रदर्शन के लिए सम्मानित किया जाता है। उन्नीस सौ इकसठ में फुटबॉल ओलंपियन पी के बनर्जी को सम्मानित किया गया था। प्रथम महिला पुरस्कार विजेता की बात करें हॉकी खिलाड़ी अन्ना लम्सडेन है, ठीक है। 2023 की बात करें अदिति गोपीचंद स्वामी तीरंदाज में, मोहम्मद शमी क्रिकेट में, ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर शूटिंग के लिए दिया गया है। इसके अलावा अगर बात करें अर्जुन अवार्ड लगभग 26 लोगों को मिला है, तो इसमें सबको डिस्कस करने जाएंगे, कुछ लोगों को हम डिस्कस कर देंगे, ठीक है, उनके खेल क्षेत्र के बारे में, बाकी आप लोगों को इससे पढ़ लेना है, क्योंकि 26 लोगों को डिस्कस करेंगे तब आप बोर हो जाएंगे, आगे क्लास हम ले ही नहीं पाएंगे। अर्जुन अवार्ड की बात करें तो सबसे पहला आप देखेंगे ओजस प्रवीण दावतले, तीरंदाज का सबसे उत्कृष्ट खिलाड़ियों में से एक थे, इनको जो है क्या दिया गया, अर्जुन अवार्ड दिया गया है, ठीक है। इन्होंने 2023 में जो चीन में उन्नीसवां एशियाई खेल हुआ था उसमें आप देखेंगे मिक्स टीम, व्यक्तिगत और पुरुष टीम में तीन स्वर्ण पदक जीते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे अर्जुना अवार्ड में देखेंगे अदिति गोपीचंद स्वामी तीरंदाज के लिए इन्हें अर्जुन अवार्ड दिया गया है। इन्होंने भी 2023 में चीन में जो एशियाई खेल हुआ उसमें आप देखेंगे महिला टीम और व्यक्तिगत में एक स्वर्ण और कांस्य पदक जीता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें श्री शंकर एम, ये एथलीट्स के सबसे उत्कृष्ट खिलाड़ियों में से एक है, इसके लिए इनको अर्जुन अवार्ड दिया गया है। 2023 में देखेंगे चीन में जो एशियाई खेल हुआ था उसमें लंबी कूद में एक रजत पदक जीता। 2023 में बैंकॉक थाईलैंड में आयोजित एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप लंबी कूद में एक रजत पदक जीता था, ठीक है। तो इसके लिए इन्हें अर्जुन अवार्ड दिया गया है। ऐसे ही आप देखेंगे बहुत सारी लिस्ट है। इसके अलावा देखेंगे तो श्री सुश्री पारुल चौधरी को देखेंगे, इनके अर्जुन अवार्ड दिया गया, ठीक है, ये भी एथलीट्स है। इसके अलावा बात करेंगे अर्जुन अवार्ड की बात करें मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी को जो है क्रिकेट क्षेत्र में सबसे उत्कृष्ट खिलाड़ियों में एक है, इसलिए इनको जो है आप देखेंगे 2023 का जो है अर्जुन अवार्ड दिया गया है। क्यों दिया गया? क्योंकि 2023 में भारत में आयोजित आईसीसी क्रिकेट विश्व कप के उप विजेता पुरुष टीम की बात करें तो इसमें जो है आईसीसी विकेट विश्व कप में भा-, भारत के लिए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज थे, इसलिए इनको दिया गया अर्जुना अवार्ड। ठीक है, ऐसे ही बात करें तो आप देखेंगे सुश्री वैशाली, ये जो है शतरंज की विधा में सबसे उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए इनको जो है आप देखेंगे दिया गया अवार्ड। ठीक है, इसके अलावा देखेंगे तो अर्जुना अवार्ड की बात करें मोहम्मद हसमुद्दीन को भी दिया गया, मुक्केबाजी के लिए जो है दिया गया। ठीक है, बहुत सारे ऐसे लिस्ट हैं, 26 की लिस्ट मैंने पूरे यहाँ पर दे दी है, इसको आपको देख लेना है। शीतला देवी को आप ध्यान रखना, शीतला देवी की बात करें तो ये पैरा जो है तीरंदाजी में इनको जो है अर्जुना अवार्ड दिया गया है। ठीक है, इसके अलावा बहुत सारी लिस्ट यहाँ पर दी गई है, इनको आपको देख लेना है। नेक्स्ट अवार्ड की बात करते हैं, मेजर ध्यानचंद अवार्ड 2002 में स्थापित किया गया, खेलों के जीवन भर की उपलब्धियों का सम्मान व्यक्त करता है ये। ठीक है, यानी व्यक्तिगत क्षमता में खेलों को बढ़ावा देने के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। प्रथम पुरस्कार विजेता की बात करें तो मुक्केबाज साहुराज बिराजदार और हॉकी खिलाड़ी अशोक दीवान को दिया गया। 2023 में आप देखेंगे मंजूषा कंवर बैडमिंटन के लिए, विनीत कुमार शर्मा हॉकी के लिए, कविता सेलराज कबड्डी के लिए दिया गया था। ध्यानचंद अवार्ड की बात करें तो कविता सेलराज को जो ध्यानचंद अवार्ड 2023 से नवाजा गया है, उत्कृष्ट कबड्डी खिलाड़ी रही हैं इसलिए इनको दिया गया है। ठीक है, और 2010 में इन्होंने जो है आप देखेंगे चीन में आयोजित सोलहवें एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक, 2007 में 2008 में आयोजित दूसरी तीसरी एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक भी रही हैं। नेक्स्ट ध्यानचंद अवार्ड की बात करें तो श्री मंजूषा कंवर, इनको भी ध्यानचंद अवार्ड 2023 दिया जा रहा है, उत्कृष्ट बैडमिंटन खिलाड़ी रही हैं। ठीक है, नेक्स्ट अवार्ड की बात करें तो विनीत कुमार शर्मा, विनीत कुमार शर्मा को भी ध्यानचंद अवार्ड दिया जा रहा है, देश में उत्कृष्ट हॉकी खिलाड़ियों में से एक रहे हैं। ठीक है, बाकी डिटेल यहाँ पर दी गई है। अब नेक्स्ट अवार्ड की बात करेंगे जो साहस के लिए जा-, दिया जाता है, तेनजिनोंग के नाम पर ये रखा गया है, तेनजिंग नॉर्वे ने, नोर्गे नेशनल एडवेंचर अवार्ड। ठीक है, यह अवार्ड उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में प्रस्तुत किया गया था, इसका नाम देखेंगे तो तेनजिनोंग के नाम पर रखा गया। ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में एडम, एडमंड हिलेरी के साथ जो है माउंट एवरेस्ट के शिखर पर पहुंचने वाले पहले व्यक्ति थे। ठीक है, इस पुरस्कार की बात करें तो दिए जाने अवार्ड में अर्जुन पुरस्कार के बराबर इसे माना जाता है। 2022 में स्वर्गीय सुश्री सविता कांसवाल को और सुश्री तुलसी चैतन्य माथुरी को जल और सुश्री कुमारी तिवारी को वायु में जो है एडवेंचर के लिए इन्हें दिया गया था ये अवार्ड।
वर्तमान की बात करें तो 2022 का जो ये एडवेंचर अवार्ड दिया गया है तो स्वर्गीय सुश्री सविता कांसवाल को देखेंगे दिया गया है। उत्तराखंड की रहने वाली थी। 16 दिनों में 8000 मीटर की दो चोटियां माउंट एवरेस्ट, माउंट मकालू को फतह करने वाली पहली महिला भारत जो है पर्वतारोही थी, ठीक है। इसके अलावा ये जो है द्रौपदी कड़ांग सेकंड शिखर पर रस्सियों को ठीक करने के लिए जिम्मेदार पर्वतारोही का कार्य कर रही थी। वहाँ पर देखिए एक लैंडस्लाइड आ गया, वहाँ पर फंस गई और ड्यूटी के दौरान अपनी जान गंवा दी गई, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे एडवेंचर अवार्ड के लिए 2022 में देखेंगे तुलसी चैतन्य मुतकुरी को दिया गया। ये विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश के रहने वाले हैं। ये इंग्लिश चैनल को देखेंगे तो 15 घंटे 18 मिनट 45 सेकंड में और जिब्राल्टर स्टेट को 4 घंटे 25 मिनट में, पाक स्टेट को 8 घंटे 15 मिनट में, ठीक है, इन्होंने पार किया है। तो ये इनकी उपलब्धियां हैं। नेक्स्ट अवार्ड की बात करें, तेंजिंग की बात करें एडवेंचर अवार्ड में देखेंगे तो master warrant officer Ashu Kumar Tiwari, ठीक है, स्काई डाइविंग और प्रशिक्षण के लिए इन्हों इनको जो है आप देखेंगे एडवेंचर के क्षेत्र में इनको अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट अवार्ड की बात करेंगे तो श्री परवीन सिंह, ये कांगड़ा हिमाचल प्रदेश के रहने वाले हैं। दो बार माउंट एवरेस्ट, दो बार माउंट कंचनजंगा सहित 20 से अधिक हिमालय चोटियों पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है, ठीक है। नेक्स्ट अवार्ड की बात करें राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार, इसे 2009 में स्थापित किया गया है। खेल को बढ़ावा देने विकास के लिए संगठनों व्यक्ति को पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। 2023 का जो पुरस्कार दिया गया Jain deemed to be university थी उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड को दिया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 की बात करें तो इसमें 2023 के लिए राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार देखेंगे तो जैन यानी यूनिवर्सिटी को प्रदान किया गया है, ठीक है। ये दो बार हो गया आई थिंक, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की बात करें तो उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड को प्रदान किया गया है। लास्ट पुरस्कार की बात करें इसमें जो इसमें स्पोर्ट्स से संबंधित है, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी, भारत में सबसे पुराना राष्ट्रीय खेल पुरस्कार है, उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में स्थापित किया गया था, ठीक है। सबसे पहले उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में बॉम्बे यूनिवर्सिटी को प्रदान किया गया था। 2023 में देखें गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर और lovely professional university Punjab Kurukshetra विश्वविद्यालय को दिया गया है, ठीक है। और कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय द्वितीय उप विजेता है, ठीक है। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की बात करें तो इसमें देखेंगे ट्रॉफी विजेता के लिए पंद्रह लाख रुपए एक छोटा सा नगद पुरस्कार दिया जाता है। विश्वविद्यालय द्वारा प्रतिधारण के लिए एक रोलिंग ट्रॉफी दी जाती है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की बात हो गई।
अब इस संबंधित एक क्वेश्चन की बात करते हैं जो यूपीएससी में पूछा गया है। खेल पुरस्कारों के संबंध में निम्नलिखित जोड़ियों पर विचार कीजिए। ऑप्शन एक, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार पिछले चार वर्षों में, ठीक है, यहाँ से अलग है, पिछले चार वर्षों की अवधि के दौरान किसी खिलाड़ी के सबसे शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। ऑप्शन दो, अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ी द्वारा जीवन भर की उपलब्धि के लिए दिया जाता है। ऑप्शन तीन, द्रोणाचार्य पुरस्कार खिलाड़ियों या टीम की सफलता को प्रशिक्षित करने वाले प्रशिक्षकों को सम्मानित करने के लिए दिया जाता है। ऑप्शन चार, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार जो है खिलाड़ियों द्वारा सेवानिवृत्त के बाद भी किए गए योगदान को मान्यता देने के लिए किया जाता है। कितने जोड़े जो सुमेलित हैं आपको बताना है, ठीक है। तो अभी मैंने बताया अर्जुन पुरस्कार आप देखेंगे तो जीवन भर के उपलब्ध के लिए नहीं दिया जाता है, चार वर्ष के उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें एक गलत हो जाएगा। मेजर ध्यानचंद पुरस्कार पिछले चार वर्ष की अवधि के लिए किसी खिलाड़ी सबसे शानदार उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए जाता है, ये बात सही है, ठीक है। द्रोणाचार्य भी सही है, ठीक है। द्रोणाचार्य पुरस्कार खिलाड़ियों और टीम की सफलतापूर्वक प्रशिक्षण के लिए उनके प्रशिक्षकों को सम्मानित किया जाता है। ऑप्शन फोर भी गलत है। तो इस प्रकार इसमें देखेंगे केवल और केवल ऑप्शन बी, केवल दो कथन सही है, ठीक है। ये 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था, यूपीएससी में 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो इस प्रकार वन लाइनर के साथ साथ आपको जो है उसमें डिटेल जो दी गई है उसको भी आपको देखना है। नेक्स्ट अवार्ड की या गेम्स की बात करें तो खेलो इंडिया पैरा गेम 2023 में आयोजित किया गया था, 10 से 17 दिसंबर, कहाँ पर? न्यू दिल्ली में, ठीक है। तो खेलो इंडिया पैरा गेम्स की बात करें 2023 का पहला संस्करण था, दिसंबर 2023 में दिल्ली में आयोजित किया गया था। इसका शुभांकर उज्ज्वला यानी एक गौरैया था। इसमें शीर्ष तालिका आप देखेंगे हरियाणा जो शीर्ष था, उसके बाद उत्तर प्रदेश का नंबर था, ठीक है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स की बात करें तो यह एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, ठीक है। 2018 से अब तक कुल 11 खेलो इंडिया गेम्स सफलतापूर्वक आयोजित किए जा चुके हैं। तो ये तो बात हुई खेलो इंडिया गेम्स की। अब बात करते हैं बुकर प्राइज। तो बुकर प्राइज जो है आप देखेंगे न्यूज़ में, तो हाल ही में आयरिश उपन्यासकार पॉल लिंच ने पांचवें उपन्यास पैगंबर सॉम्स के लिए 2023 का बुकर पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर भारतीयों की बात करें जिसको बुकर पुरस्कार मिला हो, तो बुकर पुरस्कार वी एस नायपाल उन्नीस सौ इकहत्तर में, सलमान रुश्दी उन्नीस सौ इक्यासी में, अरुंधति राय को उन्नीस सौ सत्तानवे में मिला है। ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित बुकर पुरस्कार किसी भी देश के अंग्रेजी भाषा के उपन्यासों के लिए खुला है जो ब्रिटेन और आयरलैंड में प्रकाशित हुए हों, ठीक है। तो ये बात हो गई बुकर पुरस्कार की। नेक्स्ट प्राइज की बात करें इंदिरा गांधी पीस प्राइज की। इंदिरा गांधी पीस प्राइज का हाल ही में 2023 में जो है नॉमिनेशन किया गया, यानी नाम बताया गया। तो 2023 के लिए जो शांति निशस्त्रीकरण विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार जो दिया गया, डेनियल बारेनबोइम और अली अबू पुरस्कार को अबू को पुरस्कार को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया, यानी दोनों लोगों को दिया गया, ठीक है।
इसलिए दिया गया। हाल ही में देखेंगे इसराइल और फिलिस्तीन के संघर्ष अहिंसक समाधान के लिए इसराइल और अरब दुनिया के युवाओं और लोगों को एक साथ लाएं, इसलिए जो है डेनियल बारेनबोइम और अली अबू को जो है संयुक्त रूप से ये पुरस्कार दिया गया, इंदिरा गांधी पीस प्राइज। ठीक है, इंदिरा गांधी पीस प्राइज की बात करें तो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 1986 में हर से हर साल जो है इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा दिया जाता है। 25 लाख की मौद्रिक पुरस्कार इसमें शामिल है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे साहित्य अकादमी अवार्ड। साहित्य अकादमी अवार्ड 2023। साहित्य अकादमी अवार्ड 2023 की बात करें तो ये कल्चर भारत सरकार के संस्कृत मंत्रालय द्वारा दी जाती है। ठीक है, इसमें क्या है, इसमें 24 भाषाओं को अपने वार्षिक साहित्य अकादमी पुरस्कारों की घोषणा की जाती है। संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं यानी कश्मीरी, सिंधी, पंजाबी, हिंदी, उर्दू, बांग्ली, असामी, मलयालम, गुजराती, मराठी, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, उड़िया, ये 22 भाषाएं हैं। ध्यान रखिएगा, हिंदी, अंग्रेजी ये क्या है, भारत की केंद्रीय आधिकारिक भाषाएं हैं, ये संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। ठीक है, और भाषाओं के बारे में संवैधानिक प्रावधान की बात करें, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में से इक्यावन तक, तीन सौ इक्यावन तक ये प्रावधान किया गया है। ठीक है, और शेड्यूल में देखेंगे आठवीं अनुसूची में ये प्रावधान है। तो अकादमी में अंग्रेजी और राजस्थानी को भी मान्यता दी गई है। अकादमी के बारे में बात करें तो संस्कृत मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त निकाय है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी और यह सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ अड़सठ अस्सी के सॉरी अठारह सौ साठ के तहत सोसाइटी के रूप में पंजीकृत है। अकादमी द्वारा कुछ अन्य पुरस्कार भी दिए जाते हैं, जैसे बाल साहित्य पुरस्कार, युवा पुरस्कार। ये तो बात हो गई, हमने बात की आठवीं अनुसूची में शामिल जो है बाईस भाषाओं की बात की। इसके अलावा कुछ क्लासिकल लैंग्वेज में ये लैंग्वेज भी है भारत की, उसको देख लेते हैं, जैसे तमिल हो गया, संस्कृत हो गया, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, उड़िया, ये भारत की क्या है, क्लासिकल लैंग्वेज है। ठीक है, नेक्स्ट अवार्ड की बात करें, यूनेस्को का जो है प्रिक्स वर्सल जो है अवार्ड दिया गया 2023 के लिए, किसे दिया गया? तो आप देखेंगे बेंगलुरु एयरपोर्ट की बात करें, यूनेस्को 2023 का जो है प्रिक्स वर्सल अवार्ड दिया गया। ठीक है, और उस एयरपोर्ट का नाम क्या है, तो कैंपागौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है, उसे जो है ये अवार्ड दिया गया। दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में इसे नामित किया गया। ठीक है, प्रिक्स वर्सल, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अवार्ड की बात करें, अब बात करेंगे नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज 2023 की बात करेंगे तो नोबेल प्राइज की बात करें, नोबेल प्राइज की शुरुआत स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नेट नोबेल के नाम पर अठारह सौ पंचानवे में की गई थी। पहली बार अल्फ्रेड नोबेल ने पांचवी पुण्यतिथि पर 1901 में पुरस्कार दिया गया था। ठीक है, नोबेल का जन्म देखेंगे तो स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में अठारह सौ तैंतीस में हुआ था। ये एक रसायन शास्त्री थे। ठीक है, इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था।
हर साल देखेंगे चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य और शांति के साथ साथ अर्थशास्त्र में अहम योगदान करने वाले व्यक्तियों के पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। हर साल 10 दिसंबर को उनकी पुण्यतिथि पर, यानी अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर यह घोषणा की जाती है, ठीक है। और एक पुरस्कार अधिकतम तीन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है, ठीक है। अगर भारत की बात करें तो रविन्द्रनाथ टैगोर को उन्नीस सौ तेरह में साहित्य क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले गैर यूरोपीय भारतीय थे। अब बात करते हैं भौतिक में नोबेल पुरस्कार विजेता 2023 की बात करते हैं, तो उसमें तीन लोगों को जो है भौतिक यानी फिजिक्स के क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है, पीरे, ठीक है, फेरेंक क्रॉन्च को, एनी एल हुलियर को, ठीक है। इसलिए दिए गए, इन्होंने भौतिक क्षेत्र में एक अभूतपूर्व कार्य किया है, एंटोसेकंड पल्स के विकास को जन्म दिया है, जिससे वैज्ञानिकों को पदार्थ के भीतर इलेक्ट्रॉनों की तीव्र गतिशीलता को सीधे निरीक्षण और अध्ययन करने में मदद मिलेगी। इसलिए पियरे फेरेंक्स और एनी एल लुरियर को जो है देखेंगे तो ये फिजिक्स के लिए नोबेल प्राइज दिया गया है। इसके अलावा बात करें तो फिजिक्स के क्षेत्र में अन्य नोबेल पुरस्कार विजेता की बात करें तो 2023 की बात करें, 2022 की बात करें तो Alain Aspect, John S Clauser, Anton Zeilinger, ठीक है। ऐसे 2021 का लिस्ट, 2020 का लिस्ट दिया गया है, यहाँ पर 2019, 2018, 2017, तो इसको आप जो है पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा। अभी मेरा काम है 2023 लेटेस्ट वाला बताना। अब चलिए एक क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। इसने पूछा है निम्नलिखित में किस वैज्ञानिक ने अपने बेटे के साथ भौतिकी का नोबेल पुरस्कार साझा किया? 2008 में पूछा गया है। Max Planck, Albert Einstein, William Harry Henry Bragg, Enrico Fermi, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वन लाइनर में, या यूपीएससी में पहले ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो विलियम हेनरी ब्रैग ने जो है अपने बेटे के साथ जो है फिजिक्स का नोबेल प्राइज पुरस्कार जो है साझा किया था। अब बात करेंगे केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज, नोबेल पुरस्कार की बात करें 2023 का। केमिस्ट्री में देखेंगे तो Swedish Royal Swedish Academy of Sciences ने क्वांटम डॉट्स के अभूतपूर्व आविष्कार के लिए Moungi G Bawendi, Louis Lee Brus, Alexei को जो है 2023 का जो है केमिस्ट्री का जो है नोबेल प्राइज दिया है, ठीक है। एलेक्सी की बात करें 1980 के आसपास एलेक्सी और कॉपर क्लोराइड नैनोकण के असमान व्यवहार का निरीक्षण करने वाले पहले व्यक्ति थे। इसके अलावा लुई ब्रूस की बात करें तो अमेरिका वैज्ञानिक लुई ब्रूस कैडमियम सल्फाइड नैनोकणों की जुड़ी एक खोज की थी। मैंगी बावेडी की बात करें तो इन्होंने शुरुआत में लुइस ब्रूस के साथ सहयोग के काम किया था, बाद में द्वितीय अद्वितीय विशेषताओं वाले नैनो कणों के उत्पादन की तकनीकों को सरल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। कहने का मतलब आपको इन तीनों नामों को याद रखना है, इनके थोड़ा सा क्षेत्र को आप याद रखेंगे तो आप यूपीपीसीएस का एग्जाम दे रहे हैं या यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट बात करेंगे रसायन विज्ञान क्षेत्र में अन्य जो है पुरस्कार की बात करें 2022 2021 से लेकर आप देखेंगे बहुत सारी डिटेल यहाँ पर दी गई है जो पिछले साल दिए गए थे उनको आपको पढ़ लेना है। अब बात करेंगे चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार विजेता की बात करेंगे जो 2023 की। तो मेडिसिन में देखेंगे, मेडिसिन में आप देखेंगे तो कैटलिन कॉरिको ड्रू वैस्मैन को जो है आप देखेंगे एमआरएनए के संशोधन में उनके अभूतपूर्व कार्य के लिए ये जो है नोबेल प्राइज़ दिया गया केमिस्ट्री के क्षेत्र में, ठीक है। वर्ष 2020 के शुरुआत में शुरू हुई कोरोना महामारी के दौरान कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध एमआरएनए की वैक्सीन विकसित करने के लिए इन दोनों को नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कैटलिन कॉरिक और ड्रू विस्मैन को। नेक्स्ट बात करेंगे साहित्य में नोबेल पुरस्कार 2023 की बात करें तो हाल ही में मानवीय भावनाओं को सरल शब्दों में व्यक्त करने वाले अनकही आवाज जॉन फॉसे को उनके अभिनव नाटकों के लिए गद्य के लिए साहित्य नोबेल पुरस्कार 2023 दिया गया। इसके अलावा दो उन्नीस सौ तेरह में देखेंगे साहित्य पुरस्कार जो है आप देखेंगे रविन्द्रनाथ टैगोर को दिया गया था, ठीक है, जिनकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं। साहित्य के क्षेत्र में हाल ही में अन्य नोबेल पुरस्कार विजेताओं की बात करें, जैसे 2022 की बात करें, 2021 की बात करें, 2020 की बात करें, ठीक है, तो एनी एनकॉर्स को जो है दिया गया था 2020 में। 2021 की बात अब्दुल रज्जाक गुरना को दिया गया था। 2020 में देखेंगे लुइस ग्लुक को दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की बात करेंगे। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की बात करें 2023 में तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर क्लॉडिया गोल्डिन को जो है उनके शोध के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया। जिन्होंने शोध किया शोध श्रम बाजार में स्त्री पुरुषों के बीच भेदभाव संबंधी समझ को बेहतर करने के लिए इन्हें दिया गया। गोल्डिन की बात करें इस पुरस्कार सम्मानित होने वाली तीसरी महिला है। इससे पूर्व 2009 में देखेंगे एलनोर ऑस्ट्रिम और ओलिवर ई विलियमसन को दिया गया था, ठीक है। इसके अलावा 2019 में देखेंगे एस्थर डुफ्लो और उनके सहयोगी अभिजीत बनर्जी, माइकल क्रेमर को यह पुरस्कार दिया गया था इकोनॉमी इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में, ठीक है। अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार की बात करें तो इस नोबेल पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में आप देखेंगे स्वीडन के केंद्रीय बैंक द्वारा की गई, ठीक है, इसकी चर्चा हम लोग कर ही चुके हैं। अब बात करेंगे नोबेल शांति पुरस्कार 2023 की बात करें, शांति के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिया गया था एक ईरानी कार्यकर्ता है नरगिस मोहम्मद को दिया गया था। इन्होंने ईरान में महिलाओं को उत्पीड़न के खिलाफ उनकी लड़ाई लड़ी, इसके लिए उनको मानवाधिकारों और स्वतंत्रता के उनके संघर्ष के लिए रॉयल स्वीडिश अकादमी द्वारा नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से नवाजा गया, ठीक है, नरगिस मोहम्मदी को। अब बात करेंगे भारत रत्न। भारत रत्न की बात करें तो अभी हाल ही में देखेंगे 25 जनवरी भी था, 25 जनवरी में देखेंगे 26 जनवरी या उसमें देखेंगे कर्पूरी ठाकुर को जो है भारत रत्न दो हज़ार दो हज़ार चौबीस से नवाजा जाने की घोषणा की है। तो ये कर्पूरी ठाकुर की बात करें तो ये उनचासवें भारत रत्न पाने वाले व्यक्ति हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा माननीय कर्पूरी ठाकुर के बारे में बात करें तो हाल ही में देखेंगे राष्ट्रपति ने घोषणा की समाजवादी नेता बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को मरणोपरांत भारत रत्न सम्मानित किया जाएगा। कर्पूरी ठाकुर की बात करें तो मुख्यमंत्री के रूप में देखेंगे कर्पूरी ठाकुर जो है आप देखेंगे बिहार में तीन दिवसीय समारोह का आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। उनका जन्म जन्मदिन को मनाने के लिए। नेक्स्ट बात करें कर्पूरी ठाकुर कौन थे, तो ये एक जननायक इन्हें कहा जाता था। उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर से सतहत्तर से उन्यासी की बात करें, दो बार बिहार के ग्रामीण मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया। प्रारंभिक जीवन राजनीतिक आधार की बात करें, एक स्वतंत्र संग्रामी कट्टर समाजवादी थे। इन्होंने जयप्रकाश नारायण, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, रामानंदन मिश्र जैसे दिग्गजों के साथ मार्गदर्शन में काम किया। ओबीसी के बीच अत्यंत यानी एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास के रूप में सूचीबद्ध नाई समुदाय का प्रतिनिधित्व किया था। उन्नीस सौ बावन में राजनीति प्रवेश कर किया और उन्नीस सौ पचासी तक ये विधायक रहे। ठीक है, तो ये तो बात हुई कर्पूरी ठाकुर। इन्होंने क्या क्या किया है तो बात करें तो मुंगेरी लाल आयोग पिछड़े वर्गों, अत्यंत पिछड़े वर्गों की बात करें, मुसलमानों को कमजोर वर्गों सहित और पिछड़े वर्गों को पुनर्वर्गित करने की सिफारिश की थी। ठीक है, इसके अलावा देखेंगे ओबीसी, ईबीसी महिलाओं और उच्च जातियों के बीच आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए विशिष्ट कोटा के साथ 26% आरक्षण आवंटित किया था। ठीक है, इसके अलावा हिंदी उर्दू को दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में बढ़ावा देने के लिए स्कूल की फीस माफ करने, पंचायती राज को मजबूत करने, कई ऐसी पॉलिसी लागू की थी कर्पूरी ठाकुर जी ने। ठीक है, तो इनके बारे में भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर भारत रत्न क्या है इसकी बात करें तो भारत का सबसे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। ठीक है, उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। यह पुरस्कार जाति, व्यवसाय, स्थित लिंग भेदभाव बिना उच्चतम क्रम के असाधारण सेवा प्रदर्शन की मान्यता में प्रदान किया जाता है। पुरस्कार मूल रूप से कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवाओं की उपलब्धियों तक सीमित है था। दिसंबर 2011 में सरकार ने मानव प्रयास यानी पब्लिक अफेयर के किसी भी क्षेत्र को शामिल करने के लिए इसमें इसका मानदंड में विस्तार किया। प्रथम प्राप्तकर्ता की बात करें भारत रत्न की तो प्रथम प्राप्तकर्ता थे श्री राजगोपालचारी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी वी रमन थे। उन्नीस सौ चौवन में उन्हें सम्मानित किया गया था। हाल ही में वर्ष 2019 में आप देखेंगे नानाजी देशमुख, ठीक है, मरणोपरांत प्रणब मुखर्जी को और इसके अलावा भूपेन हजारिका को दिया गया था। और आप देखेंगे प्रणब मुखर्जी की बात करें तो ये इनको जो है अड़तालीसवें जो है आप देखेंगे भारत रत्न प्राप्त करता थे और 2019 में इन तीन लोगों को दिया गया था। और अन, कुछ अन्य पहलू की बात करें भारत रत्न के बारे में तो अनिवार्य नहीं कि हर साल जो है भारत रत्न दिया जाए और ऐसा कोई लिखित प्रावधान भी नहीं है कि भारत रत्न केवल भारतीयों को दिया जाएगा। ठीक है, जैसे मदर टेरेसा की बात करें इन्हें दिया गया था, नेल्सन मंडेला को जो है दिया गया था, खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था। और इसके अलावा भारत के जो भारत रत्न की सिफारिश की बात करें प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रपति को भेजी जाती है। और भारत रत्न पुरस्कारों की संख्या बात करें किसी वर्ष में अधिकतम तीन वर्ष तक ये सीमित होता है। ठीक है।
और इसमें ये भारत रत्न पुरस्कार में कोई मौद्रिक अनुदान नहीं दिया जाता है, तो ये आपको, आपको ध्यान रखना है। जो भारत रत्न जिसको दिया जाता है कोई भी मौद्रिक राशि नहीं दी जाती है। अगर संवैधानिक प्रावधान की बात करें, संविधान के अनुच्छेद अठारह एक के अनुसार पुरस्कार का उपयोग प्राप्तकर्ता के नाम या उपसर्ग प्रत्यय के रूप में नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो ये तो बात हो गई संवैधानिक प्रावधान की। अब बात करेंगे पद्मा अवार्ड। पद्मा अवार्ड जो है आप देखेंगे पद्म विभूषण, सॉरी पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, ये तीन टाइप के अवार्ड दिए जाते हैं। पद्मा अवार्ड की बात करें तो प्रतिवर्ष आप देखेंगे गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को की जाती है। उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है। सबसे बड़ा सम्मान कौन सा है? भारत रत्न है, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो तीन श्रेणियों में ये दिया जाता है। पद्म विभूषण असाधारण विशिष्ट सेवा के लिए, पद्म भूषण उच्च क्रम के विशिष्ट सेवा के लिए, पद्मश्री प्रतिष्ठित सेवा के लिए, ठीक है। पद्म विभूषण और पद्मश्री के बाद पद्म पुरस्कारों का पदानुक्रम में पद्म विभूषण सर्वोच्च सम्मान है, ठीक है। पद्म विभूषण क्या है? सर्वोच्च सम्मान है, ठीक है। इसमें कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मामले, विज्ञान, इंजीनियरिंग, व्यापार, चिकित्सा, साहित्य, खेल जैसे विषयों को, सिविल सेवा, इनको संबंधित क्षेत्र हैं। इनकी चयन प्रक्रिया की बात करें तो प्रतिवर्ष जो है प्रधानमंत्री द्वारा एक पद्म पुरस्कार समिति गठन की जाती है, ठीक है। और ये पुरस्कार आप देखेंगे राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किया जाता है, ठीक है। आमतौर पर प्रतिवर्ष जो है मार्च अप्रैल के महीने में प्रदान किया जाता है। घोषणा कब की जाती है? छब्बीस जनवरी को। 2023 की बात करें, 2024 है, 2024 की भी हम देखेंगे। सबसे पहले 2023 की बात करें, टोटल आप देखेंगे 106 अवार्ड दिए गए थे, जिसमें आप देखेंगे पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, ठीक है। तो 6 पद्म विभूषण, 9 पद्म विभूषण, ठीक है, पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री दिए गए थे, ठीक। अगर 2023 की बात करें, 2023 में देखेंगे तो पद्म विभूषण की बात करें, 6 पद्म विभूषण दिए गए थे। श्री बालकृष्णन की बात करें, मरणोपरांत दिया गया था, गुजरात से संबंधित एक आर्किटेक्चर थे। श्री जाकिर हुसैन को दिया गया था, आर्ट संबंध महाराष्ट्र से थे। श्री एम कृष्णन को दिया गया था पब्लिक अफेयर के लिए, कर्नाटका संबंधित थे। श्री दिलीप को दिया गया था, मरणोपरांत दिया गया था, मेडिसिन संबंधित, वेस्ट बंगाल संबंधित चिकित्सक थे, ठीक है। श्री मुलायम सिंह यादव को दिया गया था मरणोपरांत, पब्लिक अफेयर उत्तर प्रदेश से संबंधित थे। इसके अलावा बात करें 2023 का जो दिया गया था पद्म भूषण अवार्ड जो है 9 अवार्ड दिए गए थे, उनकी लिस्ट यहाँ पर दी गई है। हमको 2024 वाले में इंटरेस्ट ज़्यादा है क्योंकि लेटेस्ट आंकड़ा वही है। इसके अलावा देखेंगे पद्मश्री इक्यानवे अवार्ड दिए गए थे, ठीक है। तो सबकी लिस्ट हम जो है आपको चर्चा करने नहीं जाएंगे, हालांकि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में पद्मश्री 2023 में देखेंगे तो 7 लोगों को दिया गया था, ठीक है। रामचंद्र गुप्ता, श्री दिलशाद हुसैन, डॉक्टर प्रोफेसर अरविंद कुमार, उमाशंकर पांडे, मोहन रंजन साहू, पंडित ऋत्विक सान्याल और विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को जो है आप देखेंगे पद्मश्री दिया गया था, ठीक है।
तो हमको जो अपने स्टेट से संबंधित है वो देखना है। इसके अलावा अगर बात करें सबसे ज़्यादा पद्मश्री जो दिया गया था वो आठ लोगों को महाराष्ट्र से दिया गया था, ठीक है। टोटल आप टोटल अवार्ड की बात करें यानी पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री की बात करें, टोटल बारह अवार्ड गए थे अकेले महाराष्ट्र में, ठीक है। तो ये लिस्ट आपको ध्यान रखना है। अब बात करेंगे 2024, 2024 में लेटेस्ट आंकड़ा की बात करें तो आप देखेंगे टोटल 132 अवार्ड दिए जा रहे हैं, यानी पद्म भूषण, विभूषण और पद्मश्री को मिलाकर, ठीक है, जिसमें पाँच जो हैं विभूषण है, सत्रह भूषण है और 110 पद्मश्री हैं। इसमें बात करें तो पद्म विभूषण की बात करें तो आप देखेंगे दो अवार्ड जो है आंध्रा को दिए जा रहे हैं, आंध्रा राज्य को, जिसमें आप देखेंगे चिरंजीवी एक साउथ के एक्टर है, वेंकैया नायडू हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। इसके अलावा अगर बात करें तमिलनाडु को दो अवार्ड दिए जा रहे हैं, वैजयंती माला को जो है दिए जा रहे हैं, दूसरा जो है पद्म सुब्रमण्यम को दिया जा रहा है, तमिलनाडु से संबंधित है। बिहार से देखेंगे, बिहार में एक जो है पद्म विभूषण अवार्ड दिया जा रहा है मरणोपरांत बिंदेश्वर पाठक को दिया जा रहा है, इसे टॉयलेट मैन के नाम से जानते हैं, ठीक है, बिंदेश्वर पाठक, ये बिहार संबंधित है। इन्हें क्या दिया जा रहा है, पद्म विभूषण दिया जा रहा है। ये कुछ ये आपको ध्यान रखना है, जिन्हें भी मरणोपरांत दिया जा रहा है उनको आपको हाईलाइट करना है। नेक्स्ट बात करेंगे पद्म भूषण, सत्रह पद्म भूषण दिए जा रहे हैं, ठीक है। इसमें आप देखेंगे महाराष्ट्र की बात करें, महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा छः दिए जा रहे हैं, जिसमें आप देखेंगे इसमें छः नाम आपको ध्यान रखने हैं। अब हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के साथ साथ और अन्य राज्यों की बात करें जिसमें क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे अगर बात करें तो तीन जो है पद्म भूषण आप देखेंगे पश्चिम बंगाल में दिया रहा है, उषा उथप्पा को दिए जा रहे हैं, एक सिंगर है, दूसरा मिथुन चक्रवर्ती को, ठीक है, और मरणोपरांत आप देखेंगे सत्यव्रता मुखर्जी को दिए जा रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना केरला की बात करें, केरला में देखेंगे दो पद्म भूषण दिए जा रहे हैं। एक तो आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फातिमा बेवी मरणोपरांत, क्यों इंपॉर्टेंट, ये भारत की पहली जो है आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट की जज थी जस्टिस फातिमा बीवी, ठीक है, और ये छियानवे साल की उम्र में अभी हाल ही में इनका निधन हुआ। इसके पहले जो है रिटायरमेंट के बाद आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट के जज के बाद ये तमिलनाडु के जो है आप देखेंगे राज्यपाल भी रह चुकी हैं, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे केरला की बात करें तो केरला में ओलंचेरी राजगोपाल को भी दिया जा रहा है। तो इन चीज़ों को ध्यान रखना, जो आप देखेंगे एक्सेप्शन है इनको जरूर ध्यान रखना है। इसके अलावा देखेंगे ताइवान, ताइवान में देखेंगे श्री योंग लियू को दिया जा रहा है पद्म भूषण दिया जा रहा है, ठीक है, ये इंडस्ट्री से संबंधित है। इसके अलावा बात करें तो लद्दाख में आप देखेंगे श्री तोंगडेंग को दिया जा रहा है मरणोपरांत दिया जा रहा है पद्म भूषण। इसके अलावा बात करें 2024 में उत्तर प्रदेश को एक भी पद्म भूषण नहीं दिया गया है, यानी उससे संबंधित एक भी आपको व्यक्ति देखने को नहीं मिलेंगे। पद्मश्री की बात करें तो 110 पद्मश्री दिए गए हैं, ठीक है। इसमें आप देखेंगे उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश को 12 पद्मश्री सबसे ज़्यादा दिए गए हैं, ठीक है।
इसके अलावा बात करें पद्मश्री में तो बिहार में आप देखेंगे चार पद्मश्री दिए गए हैं। तो अपने अपने स्टेट का वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा, जहां एक्सेप्शन होगा वो हम समझा देंगे। अंडमान निकोबार में आप देखेंगे एक पद्मश्री दिया गया है, ठीक है, चेलीमल्ला को, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे जम्मू कश्मीर में दो पद्मश्री दिया गया है, श्री गुलाम नबी दारा को, श्री रोमलो राम को, ठीक है। इसके अलावा बात करें फ्रांस, फ्रांस में चार पद्मश्री दिया गया है, फ्रांस के निवासियों को चार पद्मश्री दिया गया है, ठीक है। चार्लोट को दिया गया है, सेल्विन को दिया गया था, फ्रेड को दिया गया है, किरण को दिया गया है, ठीक है। इन चार लोगों को आप देखेंगे पद्मश्री दिया गया है। इसके अलावा देखेंगे मैक्सिको, मैक्सिको एक नागरिक को दिया गया है, रवि प्रकाश सिंह को दिया गया है पद्मश्री, ठीक है। इसके अलावा बात करें बांग्लादेश में एक महिला को दिया गया है पद्मश्री, श्री रिजवान चौधरी को दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे पपुआ न्यू गिनी की बात करें तो एक पद्मश्री गया था पपुआ न्यू गिनी, श्री शशिधरन को दिया गया है, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह की, ठीक है। तो पद्म भूषण, पद्मश्री, पद्म भूषण का जो है आप यहाँ कार्यक्रम शुरू समाप्त होता है। अब हम लोग बात करेंगे उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह। तो इसकी बात करें तो 17 अक्टूबर उन्नीस दो हज़ार तेईस को नई दिल्ली में जो है ये आयोजित किया गया था। भारतीय सिनेमा में 2021 की सर्वश्रेष्ठ फिल्मों को सम्मानित करने के लिए भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किए गए थे, ठीक है। इसमें आप देखेंगे सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म की बात करें आर माधवन द्वारा निर्देशित रॉकेटरी को जो है दनम दनाम्बी इफेक्ट को दिया गया था। सर्वश्रेष्ठ निर्देशन के लिए मा, माधवन को जो है रॉकेटरी को दिया गया था। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता की बात करें अल्लू अर्जुन को Telugu film Pushpa the rise के लिए दिया गया था। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री की बात करें आलिया भट्ट को गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए और कृति सेनन को मिमी के लिए दिया गया था। और इसी में आप देखेंगे उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की बात करें तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी इसी में दिया गया था। इसमें आप देखेंगे वहीदा रहमान को जो है दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है, ठीक है। वहीदा रहमान की बात करें तो इन्होंने भारतीय सिनेमा में क्लासिक में उनकी महान भूमिकाओं के लिए जाना जाता है। 2021 में इन्हें Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार सिनेमा में भारत की सर्वोच्च मान्यता है। यह पुरस्कार प्रतिवर्ष राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में ही फिल्म महोत्सव निदेशालय द्वारा दिया जाता है, ठीक है। और दादा साहब फाल्के की बात करें तो इन्होंने भारत की पहली फीचर फिल्म बनाई थी राजा हरिश्चंद्र 1913 में, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो आप देखेंगे 2020 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था, जो अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में श्री आशा पारेख को प्रदान किया गया था, ठीक है। तो दादा साहब फाल्के की बात करें, पुरस्कार की बात करें, उन्नीस सौ उनहत्तर में सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। इसमें एक स्वर्ण कमल 10 लाख रुपए की नकद पुरस्कार दी जाती है, एक रेशम की शाल दी जाती है। पहली प्राप्तकर्ता की बात करें उन्नीस सौ उनहत्तर में देवकी रानी की, ठीक है, पहली प्राप्तकर्ता। अब बात करेंगे OSCAR AWARD की।
OSCAR अवार्ड की बात करें तो 95 सॉरी नाइन्टी फिफ्थ जो है देखेंगे एकेडमिक अवार्ड या जिसे OSCAR अवार्ड कहते हैं 2023 की बात करें तो ये डॉल्बी थिएटर में हुआ था, हॉलीवुड की बात करें मार्च बारह मार्च 2023 में हुआ था। इसमें आप देखेंगे पंचानवे ऑस्कर में नाटू नाटू गीत को मोशन पिक्चर की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ देखेंगे ओरिजिनल सॉन्ग के लिए अकादमिक पुरस्कार सम्मानित किया गया था। यह पहला भारतीय गीत है और पुरस्कार जीतने वाला दूसरा भारतीय भाषा गीत है, ठीक है। इसके अलावा बात करें द एलिफेंट वीपर्स को जो है सर्वश्रेष्ठ देखेंगे शॉर्ट फिल्म के लिए पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे OSCAR अवार्ड की बात करें तो ये आप देखेंगे लगभग साढ़े तेरह इंच की लंबी सोने से सजी होती है, एक मूर्ति होती है, ठीक है। विश्व में सबसे अधिक विख्यात ट्रॉफियों में से एक है प्रतिमा, जिसे आधिकारिक तौर पर मेरिट अकादमी द्वारा मेरिट अकादमी के रूप में जाना जाता है, ठीक है। और प्रसिद्ध रूप में इसे क्या कहते हैं, OSCAR अवार्ड कहते हैं, ठीक है। इसका उपनाम है academy of motion picture art sciences, ठीक है। उन्नीस सौ उनतालीस में इसे अपनाया गया था। नेक्स्ट बात करेंगे, अब बात करें भारतीय कौन कौन जो है OSCAR अवार्ड पा चुके हैं, तो भानु अथिया जो है उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। सत्यजीत रे की बात करें उन्नीस सौ बानवे में, रेसुल की बात करें दो हज़ार नौ में, गुलजार साहब की बात करें दो हज़ार नौ में, ए आर रहमान की बात करें तो दो हज़ार नौ में इन्हें जो है आप देखेंगे OSCAR अवार्ड मिला है। अब बात करेंगे गोल्डन ग्लोब अवार्ड की। गोल्डन ग्लोब अवार्ड देखेंगे ऑस्कर के बाद जो है सर्वश्रेष्ठ अवार्ड माना जाता है, ठीक है। तो भारतीय फिल्म आर आर के सुपरहिट गीत नाटू नाटू के लिए सर्वश्रेष्ठ जो है ओरिजिनल सॉन्ग की श्रेणी के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है, ठीक है। फिल्म के निर्देशक कौन है, एस एस राजमौली, ठीक है। और संगीत निर्देशन की बात करें एम एम कीरावाणी ने किया था और गाने के गायक हैं काल भैरव राहुल सिपलीगुंज, ठीक है। तो इससे जो है आप देखेंगे यूपी पीसीएस में क्वेश्चन भी आया था। गोल्डन ग्लोब अवार्ड की बात करें तो प्रत्येक वर्ष हॉलीवुड फॉरेन प्रेस एसोसिएशन द्वारा जो है देश विदेश के कलाकारों फिल्म को गोल्डन ग्लोब पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है, ठीक है। ये अस्सीवां जो अस्सीवां जो है गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 का देखें आयोजन अमेरिका के लॉस एंजलिस में किया गया था। पहला गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जनवरी उन्नीस सौ चौवालीस में लॉस एंजलिस में आयोजित हुआ था, ठीक है। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार को ऑस्कर पुरस्कार के बाद फिल्म और मनोरंजन जगत में सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो संगीतकार ए आर रहमान को 2009 में फिल्म स्लम डॉग मिलेनियर के लिए सर्वश्रेष्ठ श्रेणी में आप देखेंगे गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय थे। कौन? ए आर रहमान, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा बात करें मेरिल स्ट्रीप जो थी हॉलीवुड की एक ऐसी एक्ट्रेस है जिन्होंने आठ बार इस पुरस्कार को प्राप्त किया था, कौन से? गोल्डन ग्लोब अवार्ड को, ठीक है। अगर क्लासेस पसंद आ रहे हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ के लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा या ज्वाइन करना पड़ेगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। यहाँ पर आपका जो है संपूर्ण जो है अवार्ड समाप्त होते हैं।